इंडिया गटबंधन की बैठक में शामिल होने के बाद शिफसेना, UBT के नितार संजेराउत ने कहा कि हम एक जुट हैं लोग सभचुनाव में इंडिया गटबंधन को जीत मिलने के बाद घटक दलों में जोश है दिल्ली में इंडिया की बैठक हुई जिसमें सभी दलों ने एक जुटता दिखाने की कोशिश की हलाके भी सरकार बनाने का दावा नहीं किया गया लेकrån समय का इंतजार करने पर सेहमती वनी है बैठक हुई है, सभी हमारे जो इंडिया ब्लॉग के मेंबर्स है, सभी उपस्तित्ते खरगे साफ के घर में बैठक हुगे, सोनिया गांदी जी, प्रियांका जी, राहूल जी, खरगे जी, शरतपार साफ, श्ट्यालिन साफ, अकलेशादव जी, तेजेश्वी, सभी थे, और हमारी जो एक जूट चुनाव से पहले रही, हो यह आज कार रहे हमने यह तई किया है कि हमको जो मैंडेट मिला है वो मैंडेट इस देश में जो फैसिजम बढ़ रहा है, तनाशाहि, सभी दान के खिलाब जो काम चल रहा है, उसके खिलाब मिला है, तो करने वाले लोग है, तो हमको जब मौका मिलेगा एप्रोप्रेट टाइम का हम इंतिजार कर रहे हैं तब जो पीपल्स डिजायर है यह सरकार बदलने की उछ दिशार में हम कदम बढ़ाएगे और इंडिया गडबंदन की बैठक में कैसे तै हुआ सरकार बनाने का दावा नौ पेश करने का प्लान किस ने की थी ये पहल आएए देखते हैं रबो इंडिया गटबंदन की बैठक में सोनिया गांधी ने ये प्रसाव रखा कि उन्हें सरकार बनाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए इसके लिए उन्होंने लोकतंत्रों और चुनाब में जीती सीटों का हवाला दिया जानकारी के मताबिक सोनिया की प्रसाव के बाद सभी दलों के नेताओं ने उनकी बात मान ली सोनिया ने कहा सियासी लड़ाई संसद में की जानी चाहिए वही राहूल गांधी ने बैठक में कहा कि हमें अपने तेवर बनाए रखना चाहिए और जनता के बीच फ्रांट फुट पर रहना चाहिए हमें अपने मुद्दो पर अडिग रहना चाहिए नितीश कुमार इस वक्त काफी डिमांड में है फ्लाइट में नितीश और तेजस्पी की सासा तस्वीरे सामने आए और उसकी बाद दिल्ली में हलचल कासी मच गई दोनों के बीच मुलाकात हुई और क्या बात हुई ये बड़ा सवाल है जब से लोगसबा चुनाव के नतीजे आये हैं तब से नितीश कुमार को लेकर कयासो का बाजार गर है पल्टी मारने में माहिन नितीश कुमार को लेकर उस समय हलचल तेज हो गई जब नितीश और तेजस्वी यादफ का लेक ही फ्लाइट से दिल्ली आते देखे दोनों चाचा भतीजे पहले आगे पीछे बैठे नजर आए आप वीडियो में देख सकते हैं कि नितीश आगे बैठे हैं और ठीक उनके पीछे तेजस्वी है थोड़ी दिर बाद एक और तस्वीर सामने आई जिसमें दोनों एक साथ बैठे होई दिखाए दिये इस तस्वीर की गूंज दिल्ली तक पहुंची प्लेन में तेजस्वी नितीश की मुलाकात सियासी गल्यारों में चर्चा का विशे बन गई इंडिया की बैठेक में शामिल होने आई तेजस्वी यादव से जब नितीश के साथ मुलाकात के बारे में पूछा गया तो उन्होंने ये जवाब दिया अलाकि नितीश कुमार ने कहा कि वो एंडिया के साथ है लेकि नितीश के बारे में हमेशा ही कहा जाता है कि जिधर सत्ता उधर नितीश कुमार नितीश पल्टी मारने में माहिर है चुनाव से पहले पर्टी मार कर NDA के साथ हैं हैं अब जवाल है कि क्या नितिश पर्टी मारेंगे या अब NDA के साथ ही रहेंगे सोहिल देभारतिय समाज पार्टी के राशिय अध्याशों प्रकाश राजपार ने का है कि वो हार की सबिक्षा करेंगे TV9 से बाचीत में ने कहा कि वो नरेंद्र मोधी को 30 सी बारसीम पनाने के लक्ष को लेकर चले थे वो हासिन देखें सोच समझकर आप चुनाव लड़ते हैं क्या हो गया कैसे देखतें इस चुनाव परड़ाम को इस जनमत को इस जनता के जनादेश को कैसे देखें कि हम सभी लोग जनता के वीश में गए एंडिये गड़बंदन के सभी लोग जनता को समझाने का जो हम जोंगे पास था लोगों ने बताया मोधी जी के काम को योगी जी के काम को हम जोगों ने बताया और जो यह थार्त मोदी जी ने किया है सायद कोई कर नहीं पाया गरीबों के लिए कांग्रेश और सपा की सरकारों में अनाज गोदावों में सड़ रहे थे यह सवाल जाके पूछो कांग्रेश से कि 99 सीड जीतने वाले आपकी समूझ से कांग्रेश सरकार बना रहे हो दिल्ली में 293 सीड जीतने वाला सरकार बनाएगा कि तुम बनाओगे मैं क्या कह रहा हूँ हम लोग जनता के बीच में गए जनता को हम लोग समझाने में फिल रहे या जनता हम लोग की बात समझने में फिल रहे आप बताओ कांग्रेश की सरकार थी तो क्यों नहीं 5 लाक रुपया इलाज के लिए दिया असी करूर आनाज क्यों नहीं दिया गुदामे में सड रहे थे क्यों नहीं दिया अगर अच्छा काम हो रहा है तो अच्छे काम की परशंट सर नहीं करेंगे अच्छे काम की चर्चा जनता के बीच में नहीं करेंगे महिला बिल 33% आरक्षन क्यों नहीं पास किया कांगरेस सपाने मिलके सरकार्ती अगर उसको मोदी जी ने किया है तो हम लोग इन चीजों को लेके जनता के बीच में गए आज सोलर पैनल के मादम से बीजिली फिरी देने की योजना हम लोग बना लिए मोदी जी बना लिए हम उसको लेके जनता के बीच में जा रहे है चुनाव हारना जीतना जो एक लक्ष हमलों का था एक लक्ष तो हमलों को मिलन है देखे देश के प्रधानमंत्री की कुर्सी पर हाट तारीक को हमारे देश के प्रधानमंत्री तीसरी पर सपत लेने जा रहे है अयोध्या में बीजेपी पर समाजवादी पार्टी ने प्रहार किया यू पी में बीजेपी की सबसे बड़ी हार अवजशेत्र में हुई है अईध्या ही नहीं अवजशेत्र की 90% सीट बीजेपी नहीं जीत पाई अयुध्या के 100 किलोमेटर के दाइरे में लगभग सभी उमिद्वार हर गए अयुध्या से लेकर बलिया तक बीजेपी को भारी नुकसान हुआ फैसाबाद में बीजेपी को हराने वाले सबाजवादी पार्टी के विजई उमिद्वार अवधेश प्रसाद ने कहा कि जन्ता ने बीजेपी की पोल खोल दी है अवधेश प्रसाद जीत को लेकर गदगद है और इसका श्रे जन्ता को दे रहे है अवधेश बीज़ भाद के आपी छाद करेंजिएर